दोस्तों, ज्यादातर लोगों का यह मानना है कि अगर फल सेहत के लिए अच्छे होते तो उन्हें कभी भी खाया जा सकता है। सुबह उठते ही खा लो, दोपहर में खा लो, शाम में खा लो, रात को सोने से पहले खा लो। पर क्या आप ये बात जानते हैं कि आयुर्वेद में फलों के लिए भी कुछ समय निर्धारित किए गए हैं? नमस्कार दाव सत श्री अकाल दोस्तों, मैं Dr Shaista Khan आप सभी का स्वागत करती हूँ अपने YouTube Channel पर। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके हेल्थ से जुड़ी हुई जानकारी की हर छोटी बड़ी जानकारी मिलेगी आपको इस चैनल पे। दोस्तों, जैसे कि मैंने आपसे शुरू में एक सवाल पूछा कि जो फ्रूट खाने का टाइम होता है, जब ज्यादातर लोगों को लगता है कि ओके, क्योंकि फ्रूट्स तो नुकसान देते ही नहीं है तो उन्हें तो कभी भी खाया जा सकता है। आज इसी बारे में आपसे चर्चा करने वाली हूँ और बहुत सारी आपकी जो एक मिथ्स है वो आज ब्रेक होने वाली है। तो गाइस, सबसे पहले शुरुआत करती हूँ ब्रेकफास्ट से। बहुत सारे लोग ये बात भी कहते हैं कि सुबह उठने के बाद हमें कोई भी एक सीजनल फ्रूट खा लेना चाहिए, हमें मौसम्बी का जूस पी लेना चाहिए, अनार का जूस पी लेना चाहिए, सेब का जूस पी लेना चाहिए या गन्ने का जूस पी लेना चाहिए। पहले इसके बारे में बात करते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद में कहीं भी नहीं लिखा हुआ कि आप सुबह उठते ही अनार का या इस तरह का कोई भी जूस पिए। रीजन ये भी है कि कुछ लोगों को खाली पेट अगर इस तरह का जूस या फ्रूट्स खाते हैं तो उनके पेट में दर्द हो जाता है या उनको भयानक एसिडिटी हो जाती है। इसलिए कोशिश करें कि आयुर्वेद में जिस प्रोसेस को बताया गया है वही हम फॉलो करें। आयुर्वेद में उषा पान के लिए कहा गया है। उषा पान यानी सुबह खाली पेट पानी पीना, ठीक है। पानी कौन सा, कोशिश कीजिए कि उबाल कर ठंडा किया हुआ पानी आप पिए, जो आपके लिए बहुत ही मुफीद होता है, यानी लाभदायक होता है। इसको पीने का तरीका यह है दोस्तों कि सुबह उठने के बाद बिना ब्रश किए आप एक गिलास पानी जो आपने उबाल के ठंडा किया हुआ है रूम टेम्परेचर पे, उसका सेवन करें और घूंट घूंट करके पिए। अब आप कहेंगे कि अगर ब्रेकफास्ट में नहीं तो चलो लंच में हम लोग फलों का सेवन कर लेते हैं। जी नहीं, लंच में भी आपको फलों का सेवन नहीं करना है, क्योंकि किसी भी अनाज के साथ आप फलों को ना मिलाएं। जब आप ऑलरेडी दाल चावल या चपाती खा रहे हैं जो अपने आप में एक संपूर्ण भोजन है, तो उसके साथ आप फलों को मिक्स नहीं कर सकते, क्योंकि फल भी अपने कुछ ऐसे एसिड्स या ऐसे शुगर रिलीज करते हैं जो आप खाने के साथ ना खाएं तो बेहतर है। खास तौर पर अगर आप खाने के साथ मिल्क वगैरह भी ऐड किया हुआ है तो फिर कोशिश करें कि ना ही खाएं। एक चीज का और ध्यान रखिएगा दोस्तों, सूर्यास्त के बाद भी ज्यादा फलों का सेवन करने को मना किया गया है आयुर्वेद के अनुसार। अब आप सोचेंगे कि मैम आपने ब्रेकफास्ट भी मना कर दिया, आपने लंच भी मना कर दिया, आपने डिनर टाइम भी मना कर दिया, तो फल खाने कब चाहिए? बताती हूँ दोस्तों, जब भी आप ब्रेकफास्ट करते हैं, उसके दो घंटे बाद आजकल जो मॉडर्न डाइटिशियंस है उसको मिड मॉर्निंग स्नैक बोलते हैं। जी हाँ दो घंटे बाद आप फलों का सेवन कर सकते हैं। कोशिश कीजिए कि एक टाइम पर एक ही फ्रूट खाएँ, क्योंकि ज़्यादा फ्रूट्स मिक्स नहीं करने चाहिए। आयुर्वेद ये कहता है कि जब भी आप फ्रूट का सेवन कर रहे हैं, कोशिश कीजिए कि एक टाइम पर एक ही फ्रूट का सेवन करें। ये जो आजकल स्मूदी बाउल्स या फिर ये फ्रूट बाउल्स वगैरह चल गए हैं आ, मैं तो नहीं कहूँगी कि आ, नहीं खाना चाहिए क्योंकि बहुत सारे लोग बड़े शौक से खाते हैं लेकिन आयुर्वेद के अनुसार जी हाँ इस तरीके से खट्टे और मीठे फलों को मिक्स करके नहीं खाना चाहिए। ये एक तरीके का विरुद्ध आहार बन जाता है जो कि आपके शरीर में जाके फ़ायदा करने की बजाय नुकसान करता है। अगर आप नाश्ते के बाद फलों का सेवन नहीं कर सकते हैं तो कोशिश कीजिए कि आप दोपहर के खाने के दो घंटे बाद फलों का सेवन करें। जी हाँ दोपहर के खाने के साथ भी आप फलों को मिक्स ना करें, बल्कि दो घंटे बाद आप बहुत अच्छे तरीके से फलों का सेवन कर सकते हैं और उनका अच्छा बेनिफिट आपके शरीर को मिल सकता है। जब आपके पास काफ़ी मतलब दो घंटे का टाइम बहुत ज़्यादा होता है, बहुत अच्छा होता है कि जो आपने खाया पिया होता है वो अच्छे से स्टमक में रुक चुका होता है और उसके बाद अगर आप एक मतलब एक कटोरी भर के कोई भी फ्रूट आप खाते हैं लाइक उसमें कुछ भी फ्रूट हो सकता है, पपाया हो सकता है, गुआवा हो सकता है, बनाना हो सकता है, या कोई भी फ्रूट जो आपको पसंद है वो आप खा सकते हैं, उसके अच्छे बेनिफिट हैं। दोस्तों, आयुर्वेद में सूर्यास्त के बाद बहुत ज़्यादा मैंने ऐसे कोई फलों का नाम नहीं सुना है कि जो खाने चाहिए। आ, दो फल ऐसे हैं जिनका कहा गया है कि ठीक है आप खा सकते हो, जैसे कि उसमें भी थोड़े सी मतभेद हैं। एक है बनाना और एक है मैंगो। जी हाँ, आम और केला। आपने कई बार सुना होगा कि कई बार कुछ लोग जो है वो डिनर टाइम पे आम खाना बहुत पसंद करते हैं या केला खाना बहुत पसंद करते हैं या मैंगो शेक वगैरह या बनाना शेक वगैरह पीना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। मैं एक चीज़ आपको क्लियर करना चाहूँगी फ्रेंड्स कि कभी भी अगर आपका इस तरह का कुछ सेवन करने का मन कर रहा है तो कोशिश करें कि वो जो डिनर टाइम है आपका आठ बजे से पहले का हो। मैं कभी भी ये सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप आठ बजे के बाद डिनर करें और उसके बाद आप चाह रहे हैं कि आप केला भी खाएँ और आप आम भी खाएँ, वो आयुर्वेद के विरुद्ध होगा। बाकी खाने को तो लोग बारह बारह एक बजे भी बैठ के खा रहे होते हैं, बट मैं इन वीडियो में वही जानकारी देना चाहती हूँ जो ऑथेंटिक है और आपके लिए लाभदायक है। मैं बिल्कुल भी ये नहीं चाहूँगी कि आप किसी गलत इन्फॉर्मेशन की वजह से अपनी हेल्थ खराब कर लें। बहुत जल्द मैं ऐसी वीडियो भी लाऊँगी जिसमें मैं आपको बताऊँगी कि कौन सी चीजें किसके साथ नहीं खानी चाहिए, विरुद्ध विरुद्ध आहार के बारे में आपको जरूर जरूर बताऊँगी मैं। तो एक छोटी सी वीडियो मैंने आप सबके साथ शेयर की है इसलिए ताकि अगर आप भी ऐसी कोई गलती कर रहे हैं कि आप सुबह उठते ही फ्रूट्स खा रहे हैं, आप डिनर, आप अपने ब्रेकफास्ट के साथ फ्रूट्स खा रहे हैं, आप लंच के साथ फ्रूट्स खा रहे हैं, आप डिनर के साथ फ्रूट खा रहे हैं या आप जूसेस पी रहे हैं और आपको ऐसा लग रहा है कि आप बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, आपका वेट लॉस हो जाएगा, आपको बहुत ज़्यादा फायदा हो जाएगा, तो गाइस थोड़ा सा टाइमिंग्स अपनी ठीक कर लीजिए, बिल्कुल आपको उन फ्रूट्स का फायदा मिलेगा। क्योंकि आ, मैं एक चीज़ और बताना चाहूंगी आपको कि रात में खास तौर पे जो फ्रूट्स का सेवन क्यों मना किया जाता है, आयुर्वेद के अनुसार सूर्यास्त के बाद आप एक ही चीज कंज्यूम कर सकते हैं, वो है मिल्क, वो भी गर्म किया हुआ और मीठा मिल्क, ठीक है। उसके अलावा अगर आप ये मान लीजिए फ्रूट्स आपने कंज्यूम कर लिया, आप खा लेते हैं फ्रूट्स को, तो होता क्या है, फ्रूट्स के अंदर SUGAR होती है या सिट्रिक एसिड होता है, वो आपके शरीर में, खासतौर पर SUGAR की अगर मैं बात करूं तो आपके शरीर में वो SUGAR का लेवल, ऑफकोर्स ग्लूकोज का लेवल बढ़ा देता है और आपके शरीर में एनर्जी बढ़ती है, ऑफकोर्स आपकी एक ब्लड फ्लो भी बढ़ेगा अगर एनर्जी बढ़ेगी तो, और कहीं ना कहीं आप बहुत ज्यादा एक्टिव महसूस करते हो और जिस टाइम पे आपको नींद आनी चाहिए उस टाइम पे आप एक्टिव होना फील करना शुरू करेंगे और आपको नींद उड़ जाएगी, आपको नींद नहीं आएगी। यही रीजन है कि रात के समय फ्रूट्स नहीं खाने चाहिए। साथ ही साथ खट्टे फलों को इसलिए मना किया जाता है कि खट्टे फलों में कई बार क्या होता है कि हमारा गले दुखने लग जाते हैं या बहुत ज्यादा कफ बनने लगता है, जिन्हें लंग्स की समस्या है उन्हें खांसी उठने लगती है, जैसे कि खासतौर पे संतरा है, किनो है, कीवी है या कोई भी ऐसा अंगूर वगैरह, ठीक है, जिससे कि आपके गले में खिचखिचाहट सी महसूस होती है खाने के बाद। तो प्लीज कोशिश करें कि इस तरह के फ्रूट्स का आप सेवन ना करें। तो I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। अगर रही हो तो फैमिली और फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर कीजिएगा, क्योंकि ये गलती आपकी फैमिली में भी जरूर कोई ना कोई कर रहा होगा। तो मैं मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। Be Healthy, Be Holistic. जय हिंद।